हम लोग एक पुनरावृत्ति उसकी याद दिलाने के लिए आए हैं, रिमाइंडर देने के लिए आए हैं। आपने जो हमसे वादे किए थे, वक्त आ गया है, समय आ गया है, मौका है, अवसर है, उन वादों का पूरा कर दीजिए।
बिहार के स्कूली जो शिक्षा है उसमें और हम लोग गुणात्मक सुधार करने का प्रयास करेंगे, इसका भी हम वादा करते हैं। जिन शिक्षकों पर दंडात्मक कार्रवाई की गई है उन शिक्षकों पर से दंडात्मक कार्रवाई वापस ली जाए, क्योंकि शिक्षक बाकायदे जो है पटना के जिला प्रशासन से अनुमति लेकर के आंदोलन के लिए आए थे।
नमस्कार, मेरा नाम प्रेम है और आप Live Cities देख रहे हैं। मुख्यमंत्री Nitish Kumar आज शिक्षकों को लेकर एक बड़ा बैठक करने वाले हैं। देखिए, तमाम जो गठबंधन के लोग हैं उनको भी निमंत्रण आया, पर जो शिक्षक संघ के लोग हैं पहले कांग्रेस प्रदेश कार्यालय में पहुंचे हैं अपनी मांगों को लेकर, क्योंकि कांग्रेस के भी नेता हैं वो भी उस बैठक में शामिल होंगे। देखिए, एक शिक्षक संघ के लोग हैं, क्या नाम हुआ?
जी, मेरा नाम अमित विक्रम है, टीईटी शिक्षक संघ का मैं प्रदेश अध्यक्ष हूँ और हमारे साथ अन्य संगठनों के भी साथी हैं हमारे। आज आज हम लोग कांग्रेस कार्यालय इस उम्मीद में पहुँचे हैं कि जो मैनिफेस्टो में इनके वादे थे, 2020 के चुनाव में इन्होंने जो हमसे वादे किए थे, उन वादों को आज पूरा करने का अवसर है। तो हम लोग एक पुनरावृत्ति उसकी याद दिलाने के लिए आए हैं, रिमाइंडर देने के लिए आए हैं। आपने जो हमसे वादे किए थे, वक्त आ गया है, समय आ गया है, मौका है, अवसर है, उन वादों का पूरा कर दीजिए। हम लोग माननीय राहुल गांधी जी के बातों पर यकीन करके उन्होंने जो चुनाव में हमसे वादे किए थे, रैलियों में जो कहा था, उन पर हमने यकीन किया। और राहुल गांधी जी लगातार कहते हैं कि हम ओपीएस देंगे, कर्मियों को सारी सुविधाएं देंगे, तो बिहार में शिक्षक भी तो कर्मी हैं और बिहार में भी कांग्रेस साझेदार है सरकार में, तो यहाँ पे भी तो उनको वो सारी सुविधाएं देनी चाहिए, ओपीएस देना चाहिए। हमको तभी राज्यकर्मी का दर्जा भी नहीं मिला है, तो हम तो अपने एक स्वाभिमान की मांग लेकर के पहुँचे हैं और माननीय राहुल गांधी जी के हम लोग बातों से बहुत प्रभावित रहते हैं, इसलिए उनके पास एक अनुरोध लेकर के पहुँचे हैं कि वो हमारी बात को सुने और माननीय मुख्यमंत्री जी तक पहुँचाएँ कि ये शिक्षक जो हैं हमारे साथ जुड़े हैं, हमारी बातों पे विश्वास करके हमारा समर्थन इन्होंने किया और आज उचित अवसर है उनके साथ किए गए वादों को आज पूरा कर दिया जाए, राज्यकर्मी का दर्जा दे दिया जाए। इसी उम्मीद में हम आज यहाँ पहुँचे हैं।
क्या लग रहा है जो उम्मीद में आए हैं वो उम्मीद पूरा होगा?
निश्चित रूप से बिहार के शिक्षकों में मुख्यमंत्री जी के द्वारा महागठबंधन दल के विधायक दल के नेताओं की बैठक रखने से सकारात्मक ऊर्जा का संचार हुआ है और इस बात में भी सच्चाई है, बिहार के नियोजित शिक्षकों को आज तक जो कुछ भी दिया है वह माननीय मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने ही दिया है। और हमें पूर्ण विश्वास है कि आज के बैठक से जो है शिक्षकों के लिए बिना शर्त राज्यकर्मी का दर्जा निकल करके आएगा और बिहार के तमाम शिक्षक इस मांग को लंबे समय से इस मांग के को लेकर के लड़ते रहे हैं, संघर्ष करते रहे हैं और एक अवसर है महागठबंधन के जो भी घटक दल हैं उनके लिए भी अवसर है कि शिक्षकों की बहुप्रतीक्षित जो मांग है उस मांग को पूरा किया जाए। बिहार के नियोजित शिक्षक इस नियोजन नीति से, इस नियोजनवाद से जो है काफ़ी परेशान हैं। ये कलंक के समान हमारे लिए है और हम चाहते हैं तमाम
क्या क्या मैसेज देने आए हैं कांग्रेस कार्यालय में? क्या आपका मैसेज वहाँ तक पहुँचे?
हम कांग्रेस के जो हमारे शकील अहमद खान जी ने, नेता विधायक दल हैं और हमारे शिक्षक के प्रतिनिधि मदन मोहन झा जी हैं, हम उनसे ये कहने के लिए आए हैं कि आज की बैठक में आप शिक्षकों की बात को मजबूती से रखिएगा, बिना शर्त राज्यकर्मी हम लोग को दिलवाइए और बिहार के स्कूली जो शिक्षा है उसमें और हम लोग गुणात्मक सुधार करने का प्रयास करेंगे, इसका भी हम वादा करते हैं।
चलिए, वादा करते हैं, वादे पर खड़ा उतर जाएँगे।
बिल्कुल बिल्कुल, हम लोग बिल्कुल एकदम योग्य शिक्षक हैं। हम लोगों ने योग्यता का सारा मापदंड तय करके जो निर्धारित था उसको हम लोगों ने पूरा किया है और उसके बाद हमारी नियुक्ति हुई है। हम लोग कोई ऐसे शिक्षक नहीं कि कहीं से उठा के ला के रख दिया गया है। हम लोगों ने आरटी नॉर्म्स को पूरा किया है, एनसीटी के जो मापदंड है शिक्षक बनने का उसको पूरा किया है और हम योग्यता का निर्धारण जो किया गया सब पूरा करने के बाद शिक्षक बने हैं और विद्यालय में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा दे रहे हैं। अगर हमारे साथ माननीय मुख्यमंत्री जी न्याय करते हैं तो इस गुणवत्ता को और भी बढ़ाया जाएगा। विद्यालय का सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाने की ज़रूरत है, बाकी सारे कार्य शिक्षक मजबूती से करेंगे, बच्चे योग्य होंगे और अभी योग्य हैं भी।
चलिए, कई लोग आप लोग लगातार प्रदर्शन भी कर रहे थे, प्रोटेस्ट भी कर रहे थे, कुछ जो कर्मचारी हैं शिक्षक उनको निलंबन भी कर, नौकरी से भी मतलब कि स्थगित कर दिया गया था, उस पर क्या करना?
तो स्थगित कर दिया गया था तो यह निहायत ही जो है एक लोकतांत्रिक देश में जो है ये गलत चीज़ है। हमारा संविधान जो है भारत के हर एक नागरिक को जो है अपनी बात रखने का अधिकार, आंदोलन, अपनी मांगों के समर्थन में आंदोलन करने का अधिकार देता है और बिहार के अंदर में निश्चित रूप से यह शिक्षकों के साथ में बहुत ही नाजायज काम हुआ है और सरकार को अविलंब इसमें सुधार करना चाहिए। जिन शिक्षकों पर दंडात्मक कार्रवाई की गई है उन शिक्षकों पर से दंडात्मक कार्रवाई वापस ली जाए, क्योंकि शिक्षक बाकायदे जो है पटना के जिला प्रशासन से अनुमति लेकर के आंदोलन के लिए आए थे, वो शिक्षक जो है सीएल लेकर के आंदोलन के लिए आए थे, तो इसमें कोई गलत बात नहीं है। और कहीं भी किसी भी शिक्षक पे या किसी भी विभाग में किसी पे दंडात्मक कार्रवाई होती है तो बाकायदे उससे स्पष्टीकरण पूछा जाता है, लेकिन यहाँ पर जो है ना कोई स्पष्टीकरण पूछा गया, ना कोई बात रखने का मौका दिया गया, ढेर सारे शिक्षकों को निलंबित कर दिया गया, यहाँ तक कि बर्खास्तगी की भी बात की गई। यह गलत है। अभी आप देख रहे होंगे कि डेली बिहार के सरकारी विद्यालयों का निरीक्षण का काम हो रहा है और शिक्षकों का पक्ष मजबूत रूप से जो है निकल करके जनता के सामने आ रहा है। हम चार लाख शिक्षक हैं, एक दिन में जो है मुश्किल से डेढ़ सौ दो सौ शिक्षक हमारे विद्यालय में अनुपस्थित पाए जा रहे हैं, लेकिन लेकिन उन शिक्षकों से यह यह सरकार नहीं पूछ रही है कि किन वजहों से आप नहीं आ पाए। डायरेक्ट सरकार जो है वेतन काट लेने का कार्य कर रही है। यह भी हमारे नियमावली के खिलाफ बात है। सर, सरकार को पहले शिक्षकों से पूछना चाहिए कि क्यों आप विद्यालय नहीं पहुंचे थे। हम लगातार विद्यालय में शिक्षा के गुणात्मक विकास के लिए कार्य कर रहे हैं, आगे भी करेंगे। हम इस चीज़ के लिए माननीय मुख्यमंत्री जी को आश्वस्त करते हैं और मुख्यमंत्री जी से अनुरोध करते हैं बिहार के तमाम शिक्षकों को बिना शर्त राज्यकर्मी का दर्जा दे दीजिए। हम इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद देंगे। आप जो कहेंगे हम वो करेंगे।
चलिए, जो कहेंगे वो करेंगे। देखिए, कांग्रेस कार्यालय है, तहाँ पे तमाम जो शिक्षक संघ के लोग हैं वो आए हैं बात करने। बाकी के तमाम खबरों के लिए बने रहे Live Cities के साथ। धन्यवाद।